हेलो मेरे साइनिकों कैसे हैं आप सब गूड बार्निंग और आपका अपने परिवालता स्पीडिश्टी पर स्वागत है जी हाँ दोस्तों जैसा कि आपने थम्बनेल में देखा होगा कि 50 कुष्चन हम लोग डिस्कस करेंगे और रूल के साथ ठीक तो आज जो है दोस्तों देखिए अब मतलब एक एक चैप्टर आप एक एक दिन में ले करके चलिए तो उससे आपको तयार भी हो जाएगा और आपका जो है प्रैक्टिस भी हो जाएगी तरीका क्या है दोस्तों जैसा कि आप जानते होंगे कि पता है कि भाई बेसिक तो दोस्तों तो आपको निश्चित ही फायदा होने वाला है और आपका कोई भी ऐसा subject नहीं होगा दोस्तों जिसमें आपको कुई सी भी तरा की समस्या हो तो हम लोग दोस्तो आज जो चर्चा करेंगे वो है direct indirect जी हां दोस्तो मात्र दस रूल में हम पूरा direct indirect ख़तम कर देंगे दोस्तो और उसके साथ साथ जो है 50 question की practice करेंगे हम लोग आज ही दोस्तो ठिक तो बने रहिए हमारे साथ देखते रहिए आपका अपना परिवार है और इसको like करते रहिए share करते रहिए यह दोस्तो आपका काम है मैं आपको 5 सेकेंड का time देता हूँ 5 सेकेंड तो बहुत कम हो गया दोस्तो 20 सेकेंड का time देता हूँ जन्दी से दोस्तो जाए हर ग्रूप में share करिए और वापस आईए हलो अंकित गवरो मुकुंद अभिसेक गूड मॉर्निंग जैहिंद दोस्तो एक बार जैहिंद लिखें दोस्तो क्योंकि आप लोग जानते होंगे कि हमारी जो सुरुवात होती है दोस्तो जय हिंद से होती है क्योंकि हम सब साइनिक दोस्तों और साइनिकों का काम होता है कि भारत माता की जय का नारा एक बार लगना चाहिए दोस्तों हम लोग देखिए दोस्तो आज शुरू करेंगे क्या शुरू करेंगे दोस्तो हम लोग शुरू करेंगे डारेक्ट इंडारेक्ट जी हां दोस्तो डारेक्ट इंडारेक्ट और हम जोस्तो आज ही आज ही इसको पूरा समाप्त कर देंगे ठीक तो एक बार जो है मैं देख लेत तो नहीं दोस्तों तो देखे डारेक्ट इंडारेक्ट में दोस्तों आखिर ये है क्या कथन देखे डारेक्ट इंडारेक्ट का मतलब होता है कथन नारेशन का मतलब कथन और उसी से डारेक्ट इंडारेक्ट मतलब कि अगर हम माल लीजे कोई बात आपसे कहते हैं ठिक अगर ह कहा तो हमारी बात को जब आप किसी और की बात को किसी और से बताते हैं दोस्तों तो वही हमारा होता है क्या चीज? इन डारेक्ट मतलब मैं बोल दिया डारेक्ट बोल दिया मैंने अर्थाथ आप क्या कहेंगे आप उसको जो है बताएंगे कि सर ने कहा कि पढ़ना बहुत जरूरी है तो दो कहा था कि पढ़ना बहुत जरूरी है यही चीज जब किसी और के द्वारा बनाई गई तो बताई गई तो वही चीज हमारा हो जाता है क्या डारेक्ट नारेशन जी हां दोस्तों तो देखिए हम इसके बेसिक पर चर्चा नहीं करेंगे डारेक्ट हम अपने नियब पर तो याद रखेगा Air Force Navy SSR इसमें सम्मेट दो नमबर का fix ही रहता है दोस्तों दो नमबर का आपका direct indirect fix रहता है दो कुश्चन आपका आना आना है दोस्तों direct indirect का और active passive का तो चलिए हम लोग direct चर्चा करते हैं दोस्तों याद रखेगा rule number 1 कि अगर हम बात करें दोस्तों direct indirect मे रूल नंबर एक हमारा क्या कहता है सुनिएगा रूल नंबर एक हमारा कहता है दोस्तों कि अगर कहीं पर अगर कहीं पर सेट टू लिखा है तो सेट टू को हम टोल्ड में बदल देते हैं कहीं अगर सेज लिखा है तो सेज को हम तेल ठीक अगर कहीं सेज लिखा है तो तेल्स में लिख देते हैं अगर उसी तरह से लिखा रहेगा तो तेल और या तेल्स हो जाएगा ठीक आगे देखी दोस्तों अगर कहीं पर कहीं पर सेज टू लिखा रहे क्या लिखा रहे दोस्तों से टू लिखा रहे और उसके आगे अर्थाद जो इन्वेटेट कामा वाला है इन्वेटेट कामा वाले कोई पोर्शन में यहां पर जोड़ रहा हूं उसको इन्वेटेट कामा वाले पोर्शन में दोस्तों क्या रहे कुष्चन मार्क रहे, क्या रहे दोस्तों inverted comma वाले portion में question mark रहे, to said to को हम asked में बदल देते हैं किस में बदल देते हैं आस्क दो में बदल देते हैं ठड़तो यह तो आपका main है main का मतलब की, जो rule 1 है, rule 1 का मतलब की हम किया चीज, किस में बदलेंगे दोस्तों ये चीज हम देखेंगे अर्थाद दोस्तों अगर कहीं said to लिखा है तो इसको हम told में बदल देते हैं या कहीं say या sage to लिखा है दोस्तों तो इसको हम tell या tells में बदल देते हैं अगर कहीं said to लिखा है दोस्तों और question bracket के अंदर जो आपका inverted comma है inverted comma के अंदर अगर आपको question word मिल जाता है दोस्तों तो हम ask डगा प्रियोग कर लेते हैं किसी को कोई भी समस्या हो दोस्तों तो comment करें याद रखिएगा अगर आपको basic से पढ़ना हो तो बताईएगे दोस्तों क्यों की देखिए ये मान के चलिए कि आपका जो exam होगा आपका जो exam होगा वो June last के आसपास ही कहीं पर होगा दोस्तों तो इसलिए समय तो जादा है नहीं कि आपको basic से पूरा पढ़ाया जाया लेकिन याद रखिएगा इसी के बाद जब आपका exam हो जाएगा तो उसके बाद basic class में लेके आऊँगा उसमें पूरी English आप basic से पढ़ेंगे तो तब तक के लिए मैं ये मानूँगा दोस्तों कि आपको थोड़ा बहुत आता है अगर आपको फिर भी basic देखना हो तो जो पुरानी वीडियो पढ़ी है प्लेलिस्ट में है ना तो पुरानी वीडियो जो प्लेलिस्ट में पढ़ी है आप वहाँ से पुरानी वीडियो देख सकते हैं दोस्तों याद रखिएगा हमने क्या कहा दोस्तों पहला चीज तो हमने ये बता दिया रूल नमबर एक में हमारा यही है कि से डू को हम टोल्ड में बदलेंगे से या सेज को टेल या टेल्स में बदलेंगे से डू को आस्कडो में बदलेंगे आगे देखिए दोस्तों अगर अगर रूल नमबर दो की हम बात करें क्या बात करें दोस्तों अम हम Rule 2 की बात करें तो Rule 2 हमारा क्या कहता है सुरिएगा Rule 2 कहता है दोस्तों कि कामा और inverted कामा हटाने के लिए साधारण वाक्य में साधारण वाक्य का मतलब हो गया चाहे आपका अफर्मेटीव हो चाहे आपका निगेटीव हो उसे ही साधारण वाक्य कहते हैं दोस्तों साधारण वाक्य में कामा इन्वर्टेट कामा हटाने के लिए दोस्तों दैट का प्रियोग करते हैं किसका प्रियोग करते हैं दैट का प्रियोग करते हैं याद रखेगा और दोस्तों अगर आपका inčrogative sentence रहे तो वहाँ पर comma inverted comma हटाने के लिए if या whether का प्रियुग करते हैं इफ या वैदर का प्रियोग करते हैं उसके बाद देखिए दोस्तों पहला चीज तो हमने बता दिया कि कामा इनोर्टेट कामा हटाने के लिए दैट का प्रियोग करेंगे साधारण वाक की रहेगा तो अगर आपका इंट्रोगेटिव सेंटेंस रहेगा तो इफ या वैदर का प्रियोग करेंगे उसी के बाद दोस्तों एक चीज और आता है अगर आपका कुश्चन वर्ड रहे क्या रहे दोस्तों कुश्चन वर्ड रहे कुश्चन वर्ड का मतलब क्या हुआ दोस्तों कुश्चन वर्ड का मतलब हुआ हुआ अगर ये सब चीज रहे दोस्तों आगे डाट डाट अगर कुश्चन वर्ड रहे दोस्तों तो याद रखिएगा कामा इनवर्टेट कामा हटाने के लिए कुश्चन वर्ड को हम उतार लेते हैं कामा inverted कामा हटाने के लिए question word को हम उतार लेते हैं आगे चलते हैं ये था हमारा rule number 2 rule number 3 में चलते हैं दोस्तों rule number 3 दोस्तों आपका बहुत important है rule number 3 क्या कहता है rule number 3 कहता है दोस्तों आप इसका screenshot लेते रहिएगा दोस्तों एक बार आप इसको पूरा देखिएगा एक बार आप पूरा देखिए उसके बात दोस्तों अगर ना समझ में आए तो आप एक comment कर दीजिएगा मैं पढ़ाना बंद कर दूँगा दोस्तों याद रखिएगा इतना आसान तरीके से मैं बताऊंगा आपको इतनी आसान तरीके से बताऊंगा कि आपको इसको दुबारा पढ़ने की जरूरत नहीं पढ़ेगी दोस्तों रूल नमबर चार है हमारा कि अगर आपका जो रिपोर्टिंग वर्व है वो प्रेजेंट या फ्यूचर टेंस में है देखिए दो चीज होता है एक तो होता है यहाँ पर कामा लगेगा और एक हमारा ये इनौटेट कामा तो ये तो हो गया हमारा reporting speech और ये हो गया आपका reported speech दो चीज होता है दोस्तों अगर reporting speech आपका present या future tense में हो किसमें हो दोस्तों present या future tense में हो आप सुनिएगा दोस्तों अगर आपको present या future समझने में अगर problem हो दोस्तों तो आप पीछे वीडियो देख लीजेगा playlist में पढ़ी हुई है वहाँ से आपको present और future tense कैसे पहचाना जाएगा ये पूरा मैंने बताया है tense वाले part में तो देखे दोस्तों अगर आपका reporting speech present या future tense में रहेगा तो reported speech का जो tense होगा दोस्तों वो tense नहीं बदलेगा यार रखेगा अगर दोस्तों reporting verb का speech जो रहेगा वो अगर आपका present या future tense में रहेगा जैसे he says कामा इनोटर कामा राम गो को स्टू मार्केट he says मतलब वह कहता है कामा इनोटर कामा मतलब की राम गो स्टू मार्केट राम बाजार जाता है जी हाँ दोफों, वह कहता है कि राम बाजार जाता है, अगर इसी को indirect में बदलना हो दोस्तों, याद रखेगा He is sage है, ही is sage, अभ अगर अभी sage-to होता यही पर दोस्तों, क्या? अगर यही पर होता sage-to हो क्या होता दोस्तों सेज 2 होता तो सेज 2 को हम टेल या घ्ल समें बदल arms किसमें बदल देते दोस्तों से सेज भूता से तू अगर होता या तोस्तों दोनों चीजा Gus अगर से तू रहेगा तो टेल में बदल देंगे, सेज तू रहेगा दोस्तों तो टेल्स में बदल देंगे, अब यहाँ पर ही सेज लिखा है दोस्तों, तो सेज अगर इसे के आगे अभी आपजिक्ट दिया होता, तब यहाँ पर हम टेल या टेल्स करतें, लेकिन आपजिक् अब देखिए टेंस में परिवर्तम नहीं करेंगे दोस्तों अगर प्रजेंट या फ्यूचर टेंस में रहेगा तो इसमें टेंस में परिवर्तम नहीं करेंगे अगर उस तरह होता दोस्तो गोज का अर्थात present indefinite tense present indefinite का हम past indefinite में कर देती हैं तो इसलिए दोस्तो tense नहीं मतलेगा अर्थात राम गोज टू market यही पर हो जाएगा कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तो बताइए किसी को कहीं भी कोई भी समस्या हो दोस्तो कमेंट करिए कहीं कोई दिक्कत है आगे चलते हैं दोस्तो अर्थात हमने क्या बताया अभी यह सब गूल जब हम practice करेंगे दोस्तो 50 question की तो फिर से मैं यह सारी चीजे बताता चलूँगा उसी के साथ साथ तो मैंने क्या कहा कि अगर present और future tense में रहें तो क्या होता है हमारा tension नहीं बदलता दोस्तो आगे चलते हैं क्या कहरा है देखिएगा अगला जो हमारा rule है क्या rule number 5 rule number 5 हमारा कहता है दोस्तो rule number 5 कहता है कि अभी हमने बताया आपको कि एक तो हो गया आपका reporting speech एक आपका हो गया reported speech ठीक एक तो हो गया reporting speech एक हो गया reported speech अभी मैंने बताया दोस्तों कि ये तो आपका किसी भी tense में हो क्या चीज़ों चो ये आपका किसी भी tense में हो अभी तो पहली चीज़ तो मैंने बताया दोस्तों कि जब ये present या future tense में रहेगा तो ये नहीं बदलेगा पहला नियम मैंने बताया फिर मैं अभी बता रहा हूं कि ये दोस्तों किसी भी tense में हो और इसमें कुछ चीज़े दी गई हूं जैसे कोई historical fact दिया गया हूं कोई spiritual truth दिया गया हूं कोई mathematical formula दिया गया हूं ठीक या आगे डार डार दोस्तों जब इस तरह की चीज़ें आपको मिले कोई habit दी गई हूं कोई habit दी गई हो तो इसके सब के साथ अगर कोई historical fact दिया गया हो कोई spiritual truth दिया गया हो कोई mathematical formula दिया गया हो कोई habit दी गई हो तो दोस्तों reported speech का जो tense होता है वो नहीं बदलता है जैसे दोस्तों कि he says उसने कहा या वह कहता है या he said वह कहता है कामा invaded कामा the sun rises into the east सूरी पूर्व में निकलता है चुकि हमको पता है दोस्तों सूरी पूर्व में निकलता है यह आपका spiritual truth है दोस्तों अर्थात यह बदल नहीं सकता तो इसलिए इसका जो tense होगा वो हम नहीं बदलेंगे अगर कहीदिया दोस्तों कि कुट्टा अजनवियों पर भौकता है जी हां दोस्तों यह तो कुत्ते की आदत है कि अजनवियों पर भौकेगा अगर भी वहीं कह दिया जाए कि कुत्ता प नहीं बदलेगा नहीं बदलेगा तर्थात इसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होगा दोस्तों जैसे दोस्तों अगर भी कह दिया जाए कि भारत को आजादी 1947 को मिली तो दोस्तों ये सत्य है spiritual truth है ये नहीं बदलेगा historical fact है दोस्तों historical fact है ये नहीं बदलेगा अर्था दोस्तों इसमें से कोई भी रहेगा दोस्तों तब भी आपका reported speech नहीं बदलेगा कहीं कोई दिक्कत तुझ बताईए और comment करिए दोस्तों कमेंट नहीं आया किसी का कमेंट करें और बताईए कि समझ में आया कि नहीं तो दोस्तों देखें ये तो हमने बताया rule नंबर पांच ये बहुत important है आपका rule नंबर पांच इसी के बाद आगे चलते हैं दोस्तों rule नंबर छे क्या कहता है देखिएगा rule नंबर छे में दोस्तों सुनिएगा जैसे अगर आपको sentence पढ़ने से पता लग रहा है कि आपका वर्ब की first form से reporting वर्ब speech का started है जो reporting speech की starting है वो वर्ब के first form से है तो आखेर हम लोग क्या देख रहे हैं दोस्तों हम लोग देख रहे हैं तीनों sentence में जो तीनों sentence मैंने बोला दोस्तों तीनों sentence में हमने देखा क्या देखा कि जो starting है reporting speech की reported speech की वो हमारी वर्ब के first form से हो रही है तो अगर reported speech की आप रारंब वर्ब के first form से होता है दोस्तों तो हम said to को said to को said to को हम ordered में बदल देते हैं said to को हम ordered में बदल देते हैं मतलब कि उसने आदेश दिया कि दर्वाजा बंद करो उसने आदेश दिया कि एक गिलास पानी लाओ उसने आदेश दिया कि वहां चले जाओ किसी को कोई दिक्कत दोस्तों अगर दोस्तों वर्ब की फर्स्ट फार्म में वर्ब की फर्स्ट फार्म में आई अंजी से स्टार्टिंग हो यहां पर देख लिते हैं दोस्तों या वर्ब की फर्स्ट फार्म ही रहे इस्टा आई बतल धी रहें उसके बाद देखें दूस्तों जो वर्ब के आगे लिखा है ना वही कामा इनोत पामा हटाने के लिए इसके बाद दोस्तों सिद2 को आरड़ं में बतल देते हैं और कामा इनोतमा हटाने के लिए tiefa को करते हैं जैसे he s'id da he said open the door हम क्या देख रहे हैं कि वह आदेश दे रहा है मालनो आपसे छोटा है कहे दीजwater अगर हम से छोटा होगा तो वो आदेश देखा नहीं फोलेवाएगा तो दोस्तो अगर छोटा रहेगा आपसे यहां पर एक वर्ट लग जायेगा क्या प्लीज और जब यहाँ पर प्लीज लग जाएगा दोस्तों तो अभी क्या का की स्टार्टिंग वर्ब की फर्स्ट परम से हो यह तो इस्टार्टिंग बदल गए उसको न अभी अगला रूल हम यह बताएंगे दोस्तों देखे तो ही सिड का हो जाएगा ordered he said to me दोस्तों तो he ordered me उसके बाद देखें दोस्तों he ordered me कामा inverted कामा हटाने के लिए TO2 कप्रियों करते हैं he ordered me to open the door कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तों बताइए समझ में आया कि नहीं दोस्तों कि अगर आपका reported speech का प्रारम्भ वर्ब की first form से रहेगा तो कामा inverted कामा हटाने के लिए TO कप्रियों करते हैं और said to को हम ordered में बदा लिते हैं उसके बाद देखें दोस्तों अब अगर sentence आप पढ़ रहे हैं और sentence पढ़ने से आपको ये पता चल रहा है कि इसमें सजेशन दिया गया है The teacher said to the student The teacher said to the student लिखते हैं दोस्तों The teacher said to the student कामा इन्वेटेट कामा ठीक अब टीचर इस्टूडेंट को क्या सजेशन दे सकता है वर्क हार्ड कठिन परिस्त्रम करो या क्या सजेशन दे सकता है सजेशन दे सकता है कि सजेशन कोई भी ले लीजी दोस्तों कि टीचर ने बच्चों से कहा कि आपस में मत जगडो तो ये तो 10C बनल गया है दोस्तों चलिए देखिए जब भी इसमें कोई आता है फिर बताते हैं दोस्तों आगे देखिए रूल नमबर साट क्या है दोस्तों रूल नमबर साट में अभी अभी हमने बताया क्या बताया कि अगर आपको रिपोर्टेड स्पीच में आपको प्लीज मिल जाए क्या मिल जाए दोस्तों रिपोर्टेड स्पीच में दोस्तों आपको प्लीज मिल जाए तो जब प्लीज मिल जाएगा तो सेड़ टू को दोस्तों सेड़ टू को हम किसमें बतलेंगे रिक्वेस्टेड में बतलेंगे किस में दोस्तों requested अगर दोस्तों reported speech और प्लीज सब्द मिल जाएक क्या मिल जाएगा तो हम क्या करेंगे सेट्टू को हम किसमें बदल देंगе दोस्तों requested में बदल कहीं पर कोई विटाउट हो दोस्तों बताईए कहीं पर कोई विटाउट हो दोस्तों बताईए तो ये था हमारा गूल नंबर साथ रूल नंबर आठ क्या कह रहा है देखिएगा रूल नंबर आठ हमारा कहता है दोस्तों रूल नमबर आठ में हमने क्या पढ़ दिया अब अगर आपको सेंटेंस में मिल जाए लेट अस क्या मिल जाए दोस्तों इन्वेटेट कामा के स्टार्टिंग में अगर आपको लेट अस मिल जाए जैसे राम सेड़ टू हिम कामा इन्वेटेट कामा लेट अस गो तेयर आओ वहाँ चले अब यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों कि हमको मिला क्या लेट अस लेट अस मिल गया तो जब भी लेट अस मिल जाए तो सेड़ टू को दोस्तों हम किस में बतल देंगे सेड़ टू को हम देखे राम सेड़ टू हिम राम ने उससे कहा लेट अस गो देयर आओ वहाँ चले अब राम जो है उससे भाई क्या कह रहा है बता रहा है ना बोल रहा तो राम तोल्ड हीम राम ने उससे बताया या राम ने उससे आस्क्ड राम ने उससे पूछा तो आस्क्ड तो होगा नहीं दोस्तों क्योंकि कह रहा है कि लेटस वो देयर आओ वहाँ चलें तो सगेश्ट कर यहां पर लिख सकते दोस्तों राम सगेश्टेड हीम लेटस गो तो चाहे लिटस अगर रहेगा तब भी यहाँ पर दोस्तों कामा इनुटेट कामा हटाने के लिए किसका प्रियोग करेंगे डायट का प्रियोग करेंगे अगर हमारा काम लेट अस रहेगा दोस्तों तब भी कामा इनुटेट कामा हटाने के लिए किसका प्रियोग करेंगे ड जब इंटारिक्ट में बदलेंगे दोस्तो तो ये आपका पास्ट टेंस में हो जाएगा, जितने भी present टेंस है पहता, जैसे present इंडेफिनिट टेंस, past इंडेफिनिट टेंस में बदलेगा, present continuous, past continuous में बदलेगा, present perfect टेंस, पास्ट परफेक्ट टेंस में बदलेगा, प्रजेंट परफेक्ट कांटीनुवस टेंस, पास्ट परफेक्ट कांटीनुवस टेंस में बदलेगा, पहला चीज, दूसरा चीज देखिए दोस्तों, जो आपका पास्ट इंडेफिनिट है, जो आपका पास्ट इंडेफि इपनिट आपका पास्ट परफिक्ट हो जाएगा फिर पास्ट कांटीनुवस दोस्तों पास्ट कांटीनुवस आपका वाजवर है पास्ट कांटीनुवस क्या है आपका वाजवर है तो पास्ट कांटीनुवस आपका क्या हो जाएगा दोस्तों पास्ट परफिक्ट कॉंटिनूस उसके बाद देखिए दोस्तों जो आपका पास्ट परफिक्ट टिन्स है दोस्तों पास्ट परफिक्ट टिन्स दोस्तों पास्ट परफिक्ट टिंस में ही रहेगा जो आपका पास्ट परफिक्ट टिंस है वो आपका पास्ट परफिक्ट टिंस में ही रहेगा और अगला पांचमा जो है दोस्तों पास्ट परफिक्ट कांटीनुवस टिंस जो है वो past perfect continuous में ही रहेगा past perfect continuous tense ppct past perfect continuous tense यह आपका ppct में ही रहेगा यानि past perfect continuous tense में ही रहेगा उसके बाद देखिए दोस्तों क्या है कि अगर आपका will will, style, may, kind यह सब किसमें बदलेगा will आपका हो जाएगा would, style आपका हो जाएगा should, may आपका हो जाएगा might, kind आपका हो जाएगा could तो यह है दोस्तों ठेक तो इतनी चीज आपको याद रहनी चाहिए दोस्तों तब हम लोग अपना practice सही से कर पाएंगे इतने में अभी तक जो मैंने बताया क्या इसमें किसी को कोई समस्या है दोस्तों किसी को कोई भी समस्या हो तो आप comment करिए दोस्तों जितना भी main main को उसमें आ जाएगा कहीं कोई दिक्कत हो तो बताईए दोस्तों समझ में आया कि नहीं आया comment करिए उसके बाद हम लोग question पर देखते हैं चलिए दोस्तों फिर हम लोग आपको question पर ले चलते हैं आखिर question आपका क्या है तो computer screen से देखते हैं दोस्तों एक नट दोस्तों time हो गया है आज का चलिए ठीक है आज time हो गया है दोस्तों आगे जो इसका practice है पचास question का practice है PDF मैं आपके telegram channel पर और WhatsApp ग्रूप पर भेज़ दूँगा दोस्तों ठीक फिर हम लोग जो है कल इसी पर आधारिक जो आपके questions है उन प्रस्टों पर हम लोग culture चा करेंगे ठीक तो कहीं भी कोई भी दिक्कत हो दोस्तों बताईएगा अच्छा लगा हो अगर आपको लगा हो कि हाँ सर ने कुछ बताया कुछ अगर 81-2% बच्चों को भी अगर कुछ समझ में आ गया होगा दोस्तों तो मैं समझो हुआ कि हाँ मैंने अपने इस परिवार की मदद की दोस्तों अब आप सब का करतब भी है दोस्तों कि आप सब अपने इस परिवार की मदद करें दोस्तों ठीक तो इसको सेयर करें लाइक करें दोस्तों और कमेंट जरूर किया क देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है तो दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में नमस्कार जैहिंद